सब्सक्राइब तो अभी तग हमने इस चेप्टर में जो पड़ा है उसमें लास्ट आपिक हमारा था बाद में डीकलराइजेशन आफ प्रोमीन वाटर भी पड़ लिया था आज जो हमारा टॉपिक है इसमें कुछ इंपोर्टन और्गैनिक कंपाउंट के बारे में डिसकुशन करेंगे तो शरी फरी डायक लिए से स्टार्ट करते हैं कार्बन कंपाउंट कि सबसे पहले वारा हमारा कार्बन कंपाउंट होने वाला है इस गोइंट वी इथेनॉल ठीक है स्टार्ट के सी तूएच वाई ओएच एथेनॉल या फिर आप इसे दूसरे डेमिंग में कह सकते हैं इथाईल ऐलकॉहॉल तो यह सेकंड मेंबर होता है इडिज जैकंड मेंबर सब्सक्राइब कैसे की आप इस तरह से क्योंगे सकते हैं अब इस तरह से लिख सकते हैं 3-ο सिस्टू-एच तो दो एच तो अब एतनौल एट इस दा मोस्त कॉमन एंड वाइडली यूज यूज अल्कॉहल और कभी कभार इतनौलको जस्ट अल्कॉहल भी कहते हैं तो अगर आप इतनौल वुड यूज यूज घरनें और physical properties of ethanol तो पहले इसकी physical property होती है कि ethanol is colorless second it is liquid in state third it has a pleasant smell and a burning taste ठीकि pleasant smell होती है और उसका टेस्स होता है थोड़ा जलावाओ ethanol एक volatile liquid होता है और low boiling point है इसका 78 degree celsius low boiling point density के बात करें तो it is lighter than water और water के साथ किसी भी proportion में हम इसे mix कर सकते हैं अब जो solubility है ethanol की water में वो तब हो सकती है because of its presence of hydroxyl group की वाज़े से भी इसकी जो ethanol है उसकी solubility होती है हमारे water में अब जो ethanol है उसमें अगर 5% water है इसे नौल में 5% water तो उसे हम कहते है रेक्टिफाइट स्पिरिट और यह जो रेक्टिफाइट स्पिरिट होती है इट इस कॉल्ड दी कमर्शल एलकोहॉल या आप इसे कह सकते हो यही होती है कमर्शल एलकोहॉल अगर 100% pure ethanol है अजब कोई mixture नहीं उसमें तो उसे हम कहते हैं absolute alcohol ठीक है और जो इथेनॉल है इट इस अ कोविरेंट कमपाउंड पर इसमें कोई hydrogen आइंस नहीं होते है तो इसलिए इसलिए न्यूट्र कमपाउंड अब अगर न्यूट्रल है तो इसका अगर हमें टेस्ट करना है और हमें टेस्ट करना है कि सब्सक्राइब करते हैं अब लिटमस टेस्ट को यूज करते हैं अब लिटमस टेस्ट में यह कोई इफेक्ट नहीं देगा क्योंकि इस अ न्यूट्रल कमपाउंड न्यूट्रल होने के वज़े से नो इफेक्ट और यह ओन लिटमस टेपर एधर वह आपका व्यूर्य इउ रिटमस टेपर हो तो जो भी आपकी सारे अलकॉल्स होते हैं वह नूट्रल होते हैं और किसी भी तरिके से लिटमस टेपर को एफेक्ट नहीं करते हैं अब अगर इनकी chemical properties के बारे हम बात करें तो chemical properties जो हमें discuss करने होंगी वो होंगी combustion oxidation reaction with na metal dehydration और reaction with carboxylic acids चीक है तो यह हमें discuss करने होंगी वेन वी विल टॉक अबाउट था chemical properties of ethanol तो ethanol की chemical properties में combustion भी अब है पढ़नी है reaction with sodium metal पढ़नी है dehydration पढ़नी है oxidation और reaction with carboxylic acid तो सबसे पहले आता है हमारा combustion combustion हम अभी जब chemical properties of carbon compounds पढ़ा था हमने organic compounds की chemical properties तब भी पढ़ा था तो अगर हम combustion property अब पढ़ रहे है इसकी ethanol की तो सबसे पहले हमें यह पता होने चाहिए combustion की जो हमारा ethanol होता है it is highly inflammable inflammable मतलब की easily catch कर लेता है fire को असानी से आग पकड़ लेता है highly inflammable liquid तो अगर आप air में इसे रखोगे तो burn कर लेता है easily to form carbon dioxide and water vapor और उसकी वज़े से यह heat और light बहुत emit करता है तो अगर जैसे आपका C2OH5OH है यानि ethanol प्लस 3O2 यह है oxygen जो हमें मिली है air से combustion आपने reaction करवाई combustion क्या होती है हमारी burning तो क्या बनाएंगा यह बनाएंगा 2 carbon dioxide के molecules plus 3 water plus heat और light emit होगी इसमें तो यह हमारी reaction होती है combustion reaction जब हम बात कर रहे होते हैं ethanol के बारे में इसमें आपका CO2 भी निकला water भी heat भी और light भी तो यह सारी चीज़ें हमारी इमिट होती है जब combustion reaction होती है और ethanol जब एक fuel की तरह काम करता है तो यह ऐसा material होता है जिसे आप burn कर सकते हो और इससे आप heat और light emit कर सकते हो अब क्योंकि यह clear flame के साथ burn होता है ethanol तो यह heat ज्यादा amount present आपका generate करता है या produce करता है तो यह एक अच्छा fuel है इसे गुट फ्यूल इसे हम पेट्रोल में भी एड करता है मतब इसके प्रॉपर्टी होती है द्यूटी विच वी कें यूज इडिटेविन पेट्रोल ठीक है अब कल हमें थोड़ी इथिनॉल की इसी केमिकल प्रॉपर्टी यह आगे डिसक्स करना और फिर आगे वाली इसक प्रॉपर्टी यह सब तो फिला लाज्टी के इस वीडियो में इतना है थैंक्स वाचिंग इस वीडियो अगर आपको कोई भी सेटेशन हो तो प्लीस कमेंट दाउन बिलो सब्स्क्राइब दाइन इस ट्यून फो लेटर अप्डेट्स थैंक यू